So hey my friends welcome so आज के इस वीडियो में हम नाइन्थ फरवरी को जो द हिंदू पेपर रिलीज हुआ है उसके अंदर एक न्यूज़ आई है we saved economy from a crisis government okay तो हम इस न्यूज़ को देखेंगे, एक तो एनालाइज भी कर रहे हैं और दूसरी बात हम इससे इंग्लिश भी सीख रहे हैं ओके तो अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो और आपके मन में डर रहता है कि मैं जो ये न्यूज़पेपर है किस तरीके से समझे, इंग्लिश किस तरीके से सीखूँ, आप हिंदी की भी, हिंदी मीडियम से भी है तो कोई बात नहीं, लेकिन आपको बेसिक इंग्लिश आना ही चाहिए। हम उसी, इसी चीज़ को इसमें कवर कर रहे हैं। अगर आप इंटरेस्टेड है तो ये वीडियो देख सकते हैं। हम छोटे छोटे कॉन्सेप्ट लेते हैं जिससे आपको दूसरे दिन जब आप न्यूज़पेपर करेंगे अगर वही कॉन्सेप्ट आया तो आपको आसानी से इंग्लिश समझ में आएगी, रट्टा मार के आप इंग्लिश नहीं सीख सकते ओके तो हमारा मकसद ये है कि आपको सारी चीज़ें समझ में आए। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक करें और इंटरेस्टेड है तभी इस वीडियो को देखिए, वरना कोई दूसरी स्टडी कर सकते हैं आप। सो देखिए यहाँ पे we saved economy from a crisis, देखिए अब वी सेव्ड है, यहाँ पे हमने बचाया इकोनॉमी फ्रॉम अ crisis, हम बचाए थे from economy from a crisis, मतलब ये कोई पास में आप बात हो रही है और उसे हम वर्ब सेकंड का इस्तेमाल करके बनाते हैं। सो, हमने इकोनॉमी को बचाया कैसे, crisis से। ओके, crisis यानी कोई आ, क्या बोलेंगे, मतलब एक तरह का कोई संकट है, कोई परेशानी से हमने क्या बचाया, हमने इकोनॉमी को बचाया फ्रॉम इन किसी सोर्स से, किसी जरिए से हमने बचाया। तो अब हम इसे डिटेल में देखते हैं कि वी सेकंड क्यों है। पहले क्या कर लेते हैं, हम पूरी न्यूज़ पढ़ लेते हैं और मैं आपको थोड़ा थोड़ा ऊपर ऊपर से बता देता हूँ कि क्या क्या इस्तेमाल हो रहा है ताकि आपको आइडिया रहे कि हम अभी इस वीडियो में सीखने वाले क्या है। ओके, सो देखिए मैं वीडियो को शुरू कर रहा हूँ। देखिए अब यहाँ पे थोड़ा सा जो सब हेडिंग जिसे हम कहते हैं वो भी दी हुई है, जैसे finance minister Nirmala Sitharaman lays okay a white paper on economy, it says UPA's okay 10 years in office created an inheritance of loss for country. देखिए यहाँ पे सिंपल प्रेजेंट टेंस का इस्तेमाल हुआ है, ये भी सिंपल प्रेजेंट टेंस का इस्तेमाल हुआ है, यहाँ पे पास्ट टेंस का, सिंपल पास्ट टेंस का इस्तेमाल। अब मैं ये बार बार टर्म्स क्यों इस्तेमाल कर रहा हूँ ताकि आपको एक बार अगर आप सीख गए तो आपको पेपर पढ़ना आसान हो जाएगा। ओके, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ। देखिए फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारामन ने क्या करे, रखते हैं मतलब पेपर रखते हैं, जिसे गिव्स का इस्तेमाल कर लीजिए थोड़ी देर के लिए कि finance minister Nirmala Sitharaman gives a white paper मतलब देते हैं, okay shows a white paper मतलब दिखाते हैं व्हाइट पेपर, ओके सफेद पेपर कोई होगा, ओके टर्म हम वो नहीं देख रहे हैं, हम इंग्लिश सीख रहे हैं। ऑन इकोनॉमी, इकोनॉमी पर इट सेज, ओके ये बताता है। अब ये जो व्हाइट पेपर है यही बताता है, इट ये बोलता है, इट शोज ये बताता है, इट गिव्स ये देता है, इस तरीके से। UPS ten years, okay UPS ten year जो भी यूपीए गवर्नमेंट थी उसके दस साल इन ऑफिस, जो दस साल ऑफिस में थे, मतलब जो उनकी गवर्नमेंट थी दस साल तक, वो क्रिएटेड ओके बनाया है, ओके मेड किया है, मेड भी बोल सकते हैं क्रिएटेड की जगह, okay made an inheritance of loss मतलब एक हानि का विरासत बना दिया, मतलब हमें इतने सालों में सिर्फ हानि हुई है, अभी तक हम ये विरासत से झेलते आए हैं, ओके फॉर कंट्री मतलब हमारे देश के लिए। तो ये छोटी सी हेडलाइन थी, इसे हम डिटेल में समझने वाले कि कौन सी इंग्लिश यहाँ पे इस्तेमाल हुई है। अभी थोड़ा सा हम पहले पूरी न्यूज़ पढ़ लेते ताकि हमें आइडिया लग जाएगी ये न्यूज़ में बात क्या हो रही है। सो देखिए यहाँ पर क्या है कि as promise, okay, as promise यानी जैसा प्रॉमिस किया गया है, एज प्रॉमिस यहाँ पे भी वो आपका सेकंड फॉर्म है। क्या क्यों बोल रहा हूँ मैं बार बार आपको, ये आपको समझ में आने वाला है कि मैं बार बार क्यों बोल रहा हूँ। ओके, तो पेशेंस रखते हुए देखना है आपको। In her interim budget, okay, as, as promise in her interim budget, interim budget क्या है, अब जो मतलब जनरल इलेक्शन होने वाले तो अगले कुछ महीनों तक कैसा ये खर्च करेगी, एक्सपेंसेस वगैरह का सारा जो अकाउंट्स होता है वो रखते हैं एंट्रीम बजट में। Okay, finance minister as promise in her interim budget, finance minister Nirmala Sitharaman laid, okay, हम यहाँ पे देखिए सेकंड फॉर्म इस्तेमाल हुई लेगी। अब white paper on the economy, okay, in the Lok Sabha. अब ये इन द लोकसभा क्यों इस्तेमाल हो हम ये भी देखेंगे, इन कहाँ पे लगा, लगा, लगा सकते हैं आप, ऑन थर्सडे, और ऑन भी क्यों लगा ये भी देखेंगे हम। Okay, outlining, okay, outlining and draw करते हुए, लिखते हुए, बताते हुए that the Manmohan Singh led United Progressive Alliance, okay, UPA government जो मनमोहन सिंह की द्वारा चलाई गई थी, उनके लीडर थे वो, ten years in office created, okay, created मतलब बना, बना चुकी है क्या, an, an, an inheritance of loss, मतलब एक हानि की विरासत, मतलब हमें विरासत से ही अभी संकट मिला है, हानि मिली है, परेशानी मिली है, इसमें हमारा कोई दोष नहीं। अगर हमारा देश आ, मतलब बर्बादी की तरफ जा रहा है तो ये हमारे विरासत में हमें मिली है किसके जरिए, यूपीए गवर्नमेंट के जरिए। ये बोलने का मतलब है इस पैराग्राफ में कि फॉर द कंट्री यानी कंट्री के लिए। And the Narendra Modi led government, okay, and the Narendra Modi led NDA government rescue the economy. देखिए यहाँ पे बहुत सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल हुआ है, रेस्क्यू द इकोनॉमी, इकोनॉमी को बचाई है from a state of crisis, okay, मतलब स्टेट ऑफ crisis यानी कि कोई देश की बात नहीं हो रही यहाँ पे, स्टेट ऑफ crisis यानी एक हालत, संकट की हालत से हमने हमारी इकोनॉमी को बचाया है, ये बोल रहे हैं। डिस्पेयर एंड पैरालिसिस, मतलब डिस्पेयर यानी मतलब कोई परेशानी समझ लीजिए, दुख दर्द से, पैरालिसिस यानी एक जगह हमारी इकोनॉमी थमी नहीं है, हमने उसे आगे बढ़ाया, ऐसा ये पैराग्राफ बोलने का मतलब है। तो हम यहाँ पे देखने वाले क्या क्या इंग्लिश इस्तेमाल हुई है, तब तक और आगे पढ़ लेते हैं हम। कमिंग टू डेज बिफोर, ओके, आने वाले दो दिन से पहले the, the seventeenth Lok Sabha is adjourned, okay, adjourn हो चुकी है सेवनटीन लोकसभा, मतलब क्या एडजर्न यानी थोड़ी देर के लिए कैंसिल ऑफ जो हो चुकी है, रुक गई है, पोस्टपोन हो चुकी है, इस तरीके से बोल सकते हैं। For the last time, okay, for the last time मतलब आखिरी वक्त में। The 47 page paper with a few pages of data annexures, okay, 47 page, okay, 47 page paper with a few pages of data annexures. Annexures के माने क्या है, annexure इसके माने होते हैं एक, एक तरह का मतलब एग्रीमेंट समझ लीजिए, एक तरह का अनुबंध समझ लीजिए, उसके माने होते हैं। सोट टू मेक, अभी सोट ये सी का सेकंड फॉर्म है, सोट टू मेक ये मतलब ये, ये मांग करता है इस तरीके से, to make to make a case that present government had rejuvenated the economy from the UPA policy. मतलब क्या है, जो रिजुविनेटेड के माने एक नई तरह की एनर्जी दिया है, ये प्रेजेंट करने की कोशिश कर रहा है इकोनॉमी में। ये जो पेपर है कितना फ्यू पेजेस का, इसमें से UPA policy status and misgovernance to infuse it with dynamism and growth and hope in the people.
अब देखिए यहाँ पे क्या बात की जा रही है, जो यूपीए गवर्नमेंट थी वो स्टेडिस यानी एक तरह का ठहराव या फिर कोई चीज़ ऐसे नीचे जा रही है उसे कहेंगे हम, and misgovernance okay and misgovernance यानी बरोबर गवर्नमेंट को नहीं चलाया है वो लोगों ने। To infuse it with dynamism, to infuse it यानी मतलब किसी में कोई चीज़ डालना, मतलब क्या चीज़ डालने की बात हो रही है, डायनामिज्म एंड ग्रोथ। तो ये जो डायनामिज्म कभी ऊपर जा रहे कभी नीचे से ग्रोथ होती है उसी कहते हैं हम। And hope in the people, और जो उम्मीद है वो भी लोगों में ये नहीं डाल सके, इस तरह की यूपीएस की यूपीए की पॉलिसी थी, इस तरीके से कहना चाह रहा है paragraph. Okay, the paper attributed the few UPA years of high growth. Okay, जो पेपर है वो ये भी एट्रीब्यूट करता है, यानी एट्रीब्यूट यानी जोड़ना, एडिट करता है। Okay, the few UPA years of high growth to reform undertaken by the Atal Bihari Vajpayee. और इन्होंने इनका भी नाम लिया कि ये पेपर्स कुछ ग्रोथ की भी चीज़ें रखता है, ग्रोथ की भी जो रिफॉर्म थे वो भी चीज़ इसमें ऐड की गई है, जो किसके अंडर थी, अटल बिहारी वाजपेयी एनडीए गवर्नमेंट के द्वारा। ये सारी चीज़ें हैं। ओके, फिर यहाँ पे देखिए छोटा सा एक ये भी हम पढ़ लेते हैं ताकि हमें और समझ में आए कि क्या क्या इस्तेमाल हो रहा है। Okay, Congress releases black paper on Modi government. अब देखिए रिलीजेस यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म नहीं, ये फिफ्थ फॉर्म है, हम कल पढ़े थे वही वाली चीज़ें, हम देखेंगे क्या है। देखिए उसके बाद क्या है, देखिए Congress chief Mallikarjun Kharge on Thursday release the black paper. देखिए हम यहाँ पर रिलीज आया है, रिलीज ये भी सेकंड फॉर्म है। Release black paper to highlight the failures of the Narendra Modi government. मतलब किस लिए क्या है, टू हाईलाइट यानी ये हाईलाइट करने के लिए, इस पर जोर देने के लिए, किस पर जोर देने के लिए, फेलियर्स नाकामी किसकी, मोदी गवर्नमेंट, क्योंकि नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट की। Mister Kharge describe, okay mister Kharge describe यानी बताया है, बोला है, the last ten years as a period of injustice, मतलब जो दस साल पिछले गुजरे थे वो ना, मतलब इनजस्टिस यानी ना इंसाफ नहीं था उसमें, ये वाली चीज़ है, दस साल इसी गुजरे हैं, ओके ना इंसाफी के दस साल गुजरे हैं पीरियड। तो ये था। देखिए हमने अब इसे हम थोड़ा समराइज कर लेते हैं कि हम हमने क्या क्या अभी सारी चीज़ें देखी। ओके, सो देखिए सब में पहले हमने क्या देखा था यहाँ पे, हमने देखे, हमने बार बार एक चीज़ देखी कि हर जगह हम वर्ब का फिफ्थ का इस्तेमाल हो रहा है और वर्ब सेकंड का इस्तेमाल हो रहा है। ये देखिए ये दो चीज़ें हमने कल भी पढ़े थे, जहाँ पे वर्ब वन आ रहा है या वर्ब फाइव आ रहा है तो वो समझना हमेशा कौन सा कौन सा टेंस होता है, simple, okay simple present tense होता है। ओके सिंपल प्रेजेंट टेंस मतलब क्या हो रहा है यहाँ पे, क्या क्या इस्तेमाल हुआ है। देखिए रिलीजेस का एक इस्तेमाल हुआ है, रिलीजेस, ओके रिलीजेस क्या है, कांग्रेस गवर्नमेंट ने क्या क्या रिलीज किया है, कौन सा एक ब्लैक पेपर जो लिखे हुआ था, ब्लैक पेपर, ये वाली चीज थी वहां पे, राइट। तो ये रिलीजेस क्यों इस्तेमाल हुआ, हमने आपको कल दिखाए थे कि कभी भी अगर ही आया या शी आया या फिर कोई एक नाम आया, इट आया या कोई एक नाम है समझे, तो यहाँ पे हमने नाम क्या दिए, कांग्रेस दिए। नाम किसी का भी हो सकता है, इंसान का हो सकता है, किसी चीज़ का, कोई पार्टी का। तो इन सब के साथ हमने कहा था कि आपको वर्ब फाइव लगाना है, यानी ई एस या फिर एस लगाना है वर्ब के साथ। तो यहाँ पे वर्ब क्या है, रिलीज है। अगर आपको ऐसा बोलना है कि कांग्रेस गवर्नमेंट है, कांग्रेस गवर्नमेंट में गवर्नमेंट ने क्या की, पेपर रिलीज की, तो हम हमेशा क्या बोलेंगे, रिलीजेस बोलेंगे, क्योंकि गवर्नमेंट एक है, गवर्नमेंट रिलीजेस।
लेकिन बहुत सारे गवर्नमेंट्स ने मिलकर अगर से समझिए क्या तो हम गवर्नमेंट्स लगा देंगे और यहाँ पे सिर्फ़ हम रिलीज़ लिखेंगे। दोनों के मायने क्या है कि गवर्नमेंट रिलीज़ करता है पेपर्स, ब्लैक पेपर, इस तरीके से। तो ये छोटा सा कॉन्सेप्ट था, हमने सिंपल प्रेजेंट टेंस में ये कल समझे थे हमने ओके मतलब क्या है यहाँ पर आपको समझ में आ रहा है कि हम जब भी हमको ये बोलना है कि कोई कोई काम करता है जिसमें ताती आता है, रेगुलर काम हो रहा है या कोई डेली वर्क हैबिट बता रहा है या कोई फैक्ट बता रहा है, तो हम वहाँ पे वर्ब वन का इस्तेमाल करते हैं या वर्ब फाइव का इस्तेमाल करते हैं ओके सो उसके बाद हम बहुत जगह क्या देखे हैं अभी, हमने हर जगह वर्ब सेकंड का इस्तेमाल हुआ देखे ओके जैसे पहली स्टडी में क्या लिखा रहा था, सेव लिखा रहा था ओके मतलब एनडीए गवर्नमेंट में क्या क्या इकोनॉमी को सेव्ड किया है, इस तरीके से लिखा गया था। तो ये वर्ब का सेकंड फॉर्म है। तो आज हम क्या करते हैं, थोड़ा डिटेल में ना हम क्या करेंगे, जो सिंपल प्रेजेंट टेंस होता है, ये सिंपल पास्ट टेंस होता है, हम उसे क्या करेंगे डिटेल में देखेंगे ताकि आपको और आसानी से सारी चीज़ें समझ में आए। तभी भी कभी भी अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं तो आपको ये सिंपल पास्ट टेंस में ही सारी न्यूज़ नज़र आएगी। जैसे हमने अभी क्या देखा था, कभी भी आपको ये इस सारे सब्जेक्ट याद करना है, हमने कल ही बताए थे आपको, जब भी आप कोई इंग्लिश का कोई टॉपिक पढ़ रहे हैं तो आपको ये सारी चीज़ें वहाँ नज़र आएगी। ही, शी या फिर इट हो सकता है या फिर कोई भी एक नाम हो सकता है ओके वन नेम हो सकता है या फिर एक से ज़्यादा नाम हो सकते हैं, हमने आपको ये बताया था। ये सारी चीज़ें ये आपको हर हाल में आ, पता होनी चाहिए कि कोई भी नाम हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें आपको मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने समझ गए होंगे। सो देखिए सिंपल पास्ट टेंस में क्या होता है, हम कोई भी एक सब्जेक्ट ले लेंगे ओके सब्जेक्ट ले लेंगे, ये सारे सब्जेक्ट ही है, और उसके बाद हम हमेशा वर्ब का सेकंड फॉर्म लगाएँगे। तो हमने एक छोटे से कुछ वर्ब्स देखे थे, जैसे हमने गो देखा था तो गो का क्या हो जाएगा, अच्छा हम क्या करते हैं उसी में से पेपर में से ही ले लेते हैं। जैसे सेव देखा हमने, सेव का क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे सेव्ड हो जाएगा, और यहाँ पे डिस्क्राइब भी लिखा हुआ था, डिस्क्राइब्ड ओके सो डिस्क्राइब का क्या हो जाएगा, डिस्क्राइब्ड हो जाएगा ओके मतलब सेकंड फॉर्म हो जाएगा। और क्या क्या है देख लेते हैं हम। देखिए डिस्क्राइब है यहाँ पर आउटलाइनिंग ओके लेड है, ले का सेकंड फॉर्म लेड ओके फिर और क्या है यहाँ पे सीक का सेकंड फॉर्म सोट है ओके यहाँ पे और दे लेते हैं हम, क्या लिखते हैं, सीक का सेकंड फॉर्म सोट, और रिजुनुएट का भी मायने यहाँ पर देखिए दो सेकंड ओके तो यहाँ पे सीक का सेकंड फॉर्म हम क्या ले रहे हैं, सोट। इस तरीके से आपको ये वर्ब फॉर्म याद करना है ओके सो देखिए आपको मुझे जुमला बनाना है, यहाँ पे क्या है, एनडीए गवर्नमेंट ले ले रहे हैं हम आज हमारा subject NDA government saved okay मतलब एनडीए गवर्नमेंट ने बचाया या फिर बचाया था, हिंदी में दोनों भी मायने हो सकते हैं। सो अब क्या है यहाँ पे इकोनॉमी, इकोनॉमी को बचाया है, एनडीए गवर्नमेंट सेव्ड इकोनॉमी, या फिर आप खुद पे से ले सकते हैं कि I saved the economy, यानी अपने देश की बात हो रही है तो हम दी इकोनॉमी लगा दे रहे हैं। तो इस तरीके से आपको ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। तो आपको सिंपल पास्ट टेंस कभी भी आया तो आपको वर्ब सेकंड याद रखना है, कोई भी वर्ब ले लीजिए उसका सेकंड फॉर्म लेना है, जुमला बन जाएगा। जैसे I saved, I saved क्या? इकोनॉमी ओके इस तरीके से लेना है। अब इसका निगेटिव बनाना है ओके हमने कल पढ़े थे कि कोई भी सेंटेंस को निगेटिव बनाने के लिए आपको यहाँ पे did not का इस्तेमाल करना होगा। कोई भी सेंटेंस मतलब ये वाला सिंपल पास्ट टेंस और इसी को मुझे क्वेश्चन बनाना है ओके क्वेश्चन did अब देखिए आप आपको समझो आप इंटरव्यू में बैठे हुए तो आपको कोई सवाल पूछ रहा है, क्या जो एनडीए गवर्नमेंट थी ओके एनडीए गवर्नमेंट थी, उसी ने दस साल मतलब उसी ने क्या क्या इकोनॉमी को बचाया तो वो कैसे पूछेगी आपको? डिड लगाएँगे फिर आपको डिड अच्छा यहाँ पे सब्जेक्ट हमारा एनडीए गवर्नमेंट है। एनडीए गवर्नमेंट क्या एनडीए गवर्नमेंट ने, अब यहाँ पे फ़र्स्ट फॉर्म आ जाएगा। Did NDA government save economy okay from क्या आ जाएगा? फ्रॉम crisis ओके मतलब क्या इकोनॉमी जो हमारी एनडीए गवर्नमेंट है, क्या उसी ने बचाया, क्या उसने बचाया इकोनॉमी को फ्रॉम crisis तो आप अगर समझो आपका आंसर है यस तो आप कैसा लिखेंगे? Yes it saved okay it save the economy from crisis इस तरीके से लिख सकते हैं। अगर आपका नो आंसर है तो कैसा लिखेंगे आप? या it didn't save या फिर did not save did not save okay the economy from crisis इस तरीके से आपको आना चाहिए। अगर आपको कोई पास में सवाल पूछ रहे हो तो पास में ही जवाब दे सकते हो ओके फिर आप बोल सकते हैं कि मैं ऐसा भरोसा करता हूँ I believe that okay इस तरीके से I think I didn't think so I don't think so इस तरीके से आप बोल सकते हैं। तो सारी चीज़ें, देखिए अब यहाँ पे हमने क्या क्या सीखा, हमने क्या सीखे कि अगर कोई भी सब्जेक्ट के साथ, और देखिए ये ना पेपर में न्यूज़पेपर में सारी चीज़ें ये आती है, अगर ये ऐसा आ गया तो इसके माने होते समझिए मैं गया ओके वो आई ओके वो आई वो आए, इस तरीके से जो या ये ये आ रहा है लास्ट में, इसमें सिंपल पास कोई भी पास में काम हो रहा है, और इसको नेगेटिव बनाने के लिए क्या करना है हमें सिर्फ़, हमें पकड़ना है did not को, फिर आ जाएगा वर्ब का फ़र्स्ट फॉर्म हो जाएगा। याद रखिए कि सेकंड फॉर्म सिर्फ़ अफर्मेटिव में होता है, यानी जिसमें हाँ होता है। फिर हमें इसे क्वेश्चन बनाना है तो डिड लगाना है, फिर कोई भी सब्जेक्ट आ सकता है कि कोई भी सब्जेक्ट, और बाद में क्या आ जाए वर्ब फ़र्स्ट बाद में ये। और इससे पहले आपको डब्ल्यू एच वर्ड भी लगा सकते हैं, डब्ल्यू एच वर्ड लिख रहा हूँ मैं यहाँ पे, फिर बाद में क्या लगा सकते हैं आप डिड, फिर बाद में कोई भी क्या आ जाएगा यहाँ पे सब्जेक्ट आ जाएगा, फिर वर्ब का फ़र्स्ट फॉर्म आ जाएगा, फिर क्वेश्चन। देखिए अब इसके हम जुमले बना देते हैं, जैसे ये वाला जुमला बना रहे हैं हम, ओके, मैं गया, मैं कैसे लिखूँगा I went, मैं सोया I slept, आप सोए you slept, okay अच्छा मैं बचाया I saved, आप बचाए you saved, उसने बचाया मतलब कोई एक लड़का है ही सेव्ड, कोई लड़की है तो she saved, बहुत सारों ने बचाया, समझो लोग बचाए पीपल सेव्ड, ये गवर्नमेंट ने बचाई गवर्नमेंट सेव्ड, ओके इस तरीके से। फिर अब मुझे बोलना है कि गवर्नमेंट ने नहीं बचाई, तो हम क्या करेंगे गवर्नमेंट did not save, क्या गवर्नमेंट ने बचाई did government save, subject की जगह बोलना है सिर्फ गवर्नमेंट, ओके। और क्या बोलना है गवर्नमेंट ने कैसे बचाई, how government did save, how government did save, government ने क्यों बचाई, why government did save, government ने कहाँ बचाई, where government did save, government ने कब बचाई, when did government save. इस तरीके से आप कहीं हजारों जुमले बना सकते हो और इसे प्रैक्टिस करेंगे तो आपको इंग्लिश समझ में भी आएगी और आपको बोलने भी आएगी, ओके। सो देखिए हम और थोड़ा सा क्या करते हैं, अब इसी को हम डबल से न्यूज़ पढ़ते हैं तो आपको और समझ में आ जाएगा आसानी से कि यहाँ पे हमने क्या क्या सीखा और आपको इतनी इंग्लिश समझ में आ रही है भी या नहीं, ओके। सो देखिए थोड़ा सा मैं इसे वाइप कर रहा हूँ।
और इसे मैं थोड़ा सा जूम भी कर लेता हूँ ओके सो देखिए मैंने इसे थोड़ा सा जूम कर लिया ताकि आपको आसानी से पूरा समझ दिख सके। तो देखिए हमने अभी सारी चीज़ें पढ़ी है कि एज प्रॉमिस, देखिए प्रॉमिस का सेकंड फॉर्म होता है प्रॉमिस्ड, एज प्रॉमिस जैसा प्रॉमिस किया गया इन हर एंट्रीम बजट। हमने कल पढ़ा था इन हर एंट्रीम बजट यानी एंट्रीम बजट यानी उनके एंट्रीम बजट में हर, अगर यहाँ पे कोई लड़का होता समझो इनकी जगह कोई लड़का होता तो यहाँ पे क्या आ जाता, हिज आ जाता, और बहुत सारे होते तो क्या आ जाता, देयर आ जाता okay in their interim budget okay अगर ऐसा as promise in my interim budget, मेरे एंट्रीम बजट में okay finance minister Nirmala Sitharaman laid okay laid रखी ओके रखे a white paper, a white paper on the economy okay on the economy मतलब इकोनॉमी के ऊपर एक व्हाइट पेपर रखे on the economy okay in Lok Sabha okay Lok Sabha में ओके एक लोकसभा में ऑन थर्सडे यानी जुमेरात को। आउटलाइनिंग ओके आउटलाइनिंग अब ऐसे ही बोल सकते हैं आप, कोई सेकंड फॉर्म लगे I saw her going, I saw her going मैंने उसे जाते हुए देखा, I saw her coming मैंने उसे आते हुए देखा। तो यही हो रहा है कि आउटलाइनिंग ये रखते हुए कि क्या करा निर्मला सीतारामन ने, क्या रखा, लेड रखा मतलब रखे पेपर, आउटलाइनिंग यानी बताते हुए, ये करते हुए, इस पर जोर देते हुए, that the Manmohan Singh led united UPA ten years in office created, देखा सेकंड फॉर्म आ गया, created an inheritance of loss मतलब एक विरासत छोड़ गई है हमारे पीछे परेशानियों की, हानि की, for the country and the Narendra Modi led government rescue the economy okay rescue यानी बचाया है इकोनॉमी को from a state of crisis, state of crisis से, डिस्पेयर एंड पैरालिसिस से। सो ये छो, छोटा सा वीडियो था, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आपको क्या करना है, लाइक करना है और मुझे बताओ कि ये वीडियो आपको कैसा लगा ओके कमेंट कर सकते हैं अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत शुक्रिया।